Good evening dear students, आज की वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज कैसे निकालते हैं। तो the volume by volume percentage is defined as, आपको बता दें कि वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज तब निकाला जाता है जब सोल्यूट और सॉल्वेंट क्या हो, दोनों का हो लिक्विड स्टेट में हो, यानी कि आपका जो Solution बना हो उसमें सोल्यूट भी लिक्विड स्टेट में हो और सॉल्वेंट भी लिक्विड स्टेट में हो। तो वॉल्यूम परसेंटेज ऑफ कंपोनेंट का मतलब होता है किसी भी आप सोल्यूट का भी आप निकाल सकते हो परसेंटेज और सॉल्वेंट का भी निकाल सकते हो। जिसका निकालना है उसको लिखेंगे volume percentage of component, volume of the component. यानी अगर सोल्यूट का निकालना है तो सोल्यूट को हम ऊपर रखेंगे और उसके बाद the total volume of the component, यानी कि Solution का जो भी वॉल्यूम होगा उसको हम क्या करेंगे, नीचे राइट डाउन करेंगे। इसको क्या बोलते हैं, न्यूमिनेटर, इसको क्या बोलते हैं, डिनोमिनेटर। तो मल्टीप्लाई हंड्रेड करेंगे, इस तरह से क्या निकलेगा, वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज निकलेगा। अब एक एग्जाम्पल लेके हम बताते हैं, जैसे आप देखिए, calculate volume by volume percentage if twenty M L ethanol dissolve in eighty M L water. क्या है, calculate volume by volume percentage if twenty M L ethanol dissolve in water. इसमें लिखा नहीं है कि आप किसका जो है कंपोनेंट का परसेंटेज निकालना है, तो अगर कुछ न लिखा हो तो हम किसका निकालते हैं, सोल्यूट का निकालते हैं। सोल्यूट कौन होता है, which is lesser amount, जो लेसर अमाउंट में प्रेजेंट होता है Solution में वो क्या होता है, सोल्यूट होता है। जो ग्रेटर अमाउंट में होता है वो क्या होता है, सॉल्वेंट होता है। अगर हमको ये न लिखा रहे कि सोल्यूट का परसेंटेज निकालना है या सॉल्वेंट का निकालना है तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट सोल्यूट का निकालेंगे। तो हम लिखेंगे volume percentage of solute is equal to volume of solute, volume of solute upon total volume of solution, total volume of solution multiply hundred. तो यहाँ पर क्या है, सोल्यूट क्या है दिया गया है, सोल्यूट क्या है, सोल्यूट हमारा क्या है ट्वेंटी एम एल है और सॉल्वेंट क्या है एट्टी एम एल है, क्या है एट्टी एम एल है। अब हम क्या निकालेंगे, इसका परसेंटेज निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, दोनों को ऐड कर देंगे तो हमको Solution का निकल जाएगा। तो हंड्रेड एम एल क्या होगा, Solution का वॉल्यूम हो जाएगा, Solution का वॉल्यूम क्या हो जाएगा हंड्रेड एम एल। तो अब आप करेंगे volume percentage of solute is equal to क्या हो जाएगा, ट्वेंटी अपान हंड्रेड, क्या हो जाएगा twenty upon hundred multiply hundred, या हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल, तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट, क्या हो जाएगा ट्वेंटी परसेंट, यानी सोल्यूट का क्या कितना परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट है। इसके बाद आपको बता दें एक दूसरा क्वेश्चन देखिए, question number two, calculate volume percentage, calculate volume percentage percentage of a solution of a solution if 50 ml ethanol dissolve in in 450 ml water. Simply example समझिए, बहुत हार्ड नहीं है। तो जैसे calculate volume percentage of solution if 50 ml ethanol dissolve in 450 ml water. तो Volume परसेंटेज आपको पता है कि 50 क्या करेंगे, सॉल्यूट ऊपर रखेंगे, 450 प्लस 50 नीचे करेंगे, मल्टीप्लाई 100 करेंगे। इसको आप ऐसे लर्न करेंगे, सीखेंगे। उसके बाद यहाँ क्या हो गया, 50 अपान 500, 50 अपान 500 मल्टीप्लाई 100, जीरो से जीरो कैंसिल, और फाइव टेन जा, यानी कि 10%। क्या आया, 10%। इस Solution में जो सोल्यूट का परसेंटेज है वो क्या है, 10% है। इस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं volume by volume percentage. Next video में इसके आगे सीखेंगे। अगर गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप अपना रिस्पांस जरूर दें।